हिंद महासागर में चीन के बढ़ते प्रभाव के बीच भारत ने एक बड़ी जीत हासिल कर ली है।
बांग्लादेश में अपना असर बढ़ाने में जुटे चीन को भारत ने अपनी एक चाल से करारी मात दे दी है।
चीन का दिल टूट गया दोस्तों, और पिछले दस दिन में अब चीन का दिल जो है वो दूसरी बार टूटा है।
थिंक जो पहली चीज ये है कि मैं तो समझता हूँ कि इंडिया ने, पहले तो बात है कि इंडिया ने अपने जो रीजन है उसकी शक्ल ही बदल दी है।
भारत ने बांग्लादेश के मोंगला बंदरगाह के एक टर्मिनल पर संचालन का अधिकार हासिल कर लिया है।
तो जो लोग ये कह रहे थे, बड़े हंसी मजाक उड़ा रहे थे, मीम्स बना रहे थे कि भारत को निकाल दिया बांग्लादेश से और ये खुशियां मना रहे थे, होल्ड ऑन, होल्ड ऑन, अभी तो पार्टी शुरू हुई।
चाइना चाइना अब तो इन्वेस्टमेंट नहीं दिखा, चाइना की खुद की इकोनॉमी डोल टर्म्स में है और चाइना परेशान हो चुका है।
बेसिकली इंडिया चाहता क्या है कि इंडिया जो फिजिकल और डिजिटल कनेक्शन कनेक्टिविटी चाहता है खित्ते के लोगों के साथ।
भारत की इस डील को हिंद महासागर में चीन को काउंटर करने की कोशिश के तौर पर देखा जा रहा है। चीन भी इस बंदरगाह पर अपनी नजर बनाए हुए था।
रियलिटी क्या कर रहा है India? India basically doesn't want that the Chinese have an influence, उसके बिल्कुल इमीडिएट नेबरहुड में उनका इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए।
चाइना वहां पे हर जगह, चाहे म्यांमार हो, चाहे बांग्लादेश हो, चाहे कहीं पे भी हो, चाइना अपने फुटप्रिंट्स लगा रहा है, चाइना अपने पंजे गाड़ रहा है। भारत दूसरी बार दस दिन में, पहले तीस्ता फिर मोंगला, बांग्लादेश को लेके भारत दस दिन के अंदर दो बार चाइना के मुंह से मालपुआ छीन के चला गया और चाइना कुछ नहीं कर पाया। दोस्तों, हाल ही में आपको पता है कि तीस्ता वाटर प्रोजेक्ट, जिसके पीछे चीन भी पड़ा था और भारत भी पड़ा था, वो बांग्लादेश ने भारत को दे दिया। चीन का दिल टूट गया दोस्तों, और पिछले दस दिन में अब चीन का दिल जो है वो दूसरी बार टूटा है। दूसरी बार तो दिल का दौरा ही पड़ा है डायरेक्टली चीन को। मैं बात कर रहा हूं दोस्तों, एक पोर्ट है वहां पे मोंगला, एक बंदरगाह है monglaport. monglaport की पूरी की पूरी ऑपरेशनल राइट्स भारत को दे दी है बांग्लादेश की सरकार ने। तो जो लोग ये कह रहे थे, बड़े हंसी मजाक उड़ा रहे थे, मीम्स बना रहे थे कि भारत को निकाल दिया बांग्लादेश से और ये खुशियां मना रहे थे, होल्ड ऑन, होल्ड ऑन, अभी तो पार्टी शुरू हुई है यार, अभी देखना आगे आगे क्या होता है। अच्छा जी, एनीवे, तो Mongla port will be managed by Indian Port Global Limited. ये एक सरकारी कंपनी है दोस्तों। अच्छा दोस्तों, ये पूरा प्रोजेक्ट होगा manage Indian Port Global Limited का, जो कि एक होली ओन्ड सब्सिडरी है सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड की, under Ministry of Port Shipping and Waterways. SDCL यानी कि सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड, ये एक प्रीमियर स्टेट एंटरप्राइज है। 2016 में मोदी सरकार ने इसको बनाया था कि हर जगह अपने पोर्ट बनाओ दुनिया में। चीन चाह रहा था, जाहिर सी बात है, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का बहुत अहम हिस्सा है। चीन चाह रहा था कि किसी तरीके से यहां पे हुक डाल दे। दोस्तों, मैं आपको एक बात बता रहा हूं, एक चीज का ध्यान रखना, ये बात शेख हसीना को भी पता है, ये बात भारत को भी पता है और ये बात चीन को भी पता है। ये तीनों जो पार्टियां हैं ना, बांग्लादेश, चाइना और इंडिया, तीनों को पता है।
अब मैं आपको बता रहा हूं क्या पता है, ठीक है, बांग्लादेश में जो स्टूडेंट्स ने हल्ला करा वो इंटरनल इशू है, इसमें कोई डाउट नहीं है, वो बांग्लादेश का इंटरनल इशू है। जो स्टूडेंट्स का गुस्सा है वो भी ऑर्गेनिक है, जायज नाजायज is not my headache, it is not my problem, I am not a Bangladeshi, right? लेकिन वो ऑर्गेनिक है, that is internal to Bangladesh. लेकिन इसको पूरा जिसको कहते हैं आग में घी का काम चाइना ने करा है। 110% अब मैं आप आज बता रहा हूं, इसके ऊपर जब इन्वेस्टिगेशन होगा तो यही चीज निकलेगी कि चाइना ने इंटरफेयर करा है। और चाइना की आदत है हर जगह चाइना इंटरफेयर करता है जहां पे उसको लगता है। यही शेख हसीना कल बोले कि मैं इंडिया को बांग्लादेश से निकाल रही हूं हर एक प्रोजेक्ट से, अब इंडिया नहीं रहेगा, फॉर एग्जाम्पल इंडिया रहेगा ही नहीं, सिर्फ चाइना ही चाइना होगा, पूरा चाइना ही चाइना होगा, हर एक पोर्ट में चाइना, हर एक एयरपोर्ट में चाइना। फिर आप देखना यही स्टूडेंट्स अचानक इनको रोशनी दिख जाएगी, इनको नूर दिख जाएगा, ये बोलेंगे शेख हसीना के चेहरे से तो नूर निकल रहा है। मैं आपको बता रहा हूं चाइना इस तरीके से मैनिपुलेट करता है, स्टूडेंट्स की गलती नहीं है। एक्चुअली स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस होते हैं सोशल मीडिया से, कोई भी है, आप और हम स्टूडेंट्स ही क्यों, हम सब बहुत इन्फ्लुएंस होते हैं सोशल मीडिया से, और चाइना इसका चैंपियन है। अपने उसने हजार तीन हजार बंदे बैठा रखे हैं, दिन भर यही काम करते रहते हैं। एआई में यही चीज तो बोली थी माइक्रोसॉफ्ट ने, सैम ऑल्टमैन ने यही बात बोली थी कि किस तरीके से एआई का इस्तेमाल करके भारत के इलेक्शंस में चाइना ने भारी इंटरफियरेंस करा है, भारी इंटरफियरेंस करा है, और यही इंटरफेरेंस ये बांग्लादेश में भी कर रहा है। अब सब ऐसा है कि जो monglaport है बांग्लादेश का सेकंड लार्जेस्ट पोर्ट है चिटागोंग के बाद, Chittagong is the biggest port, और ये इंडिया का थर्ड सक्सेसफुल बिड है इस कंपनी, मतलब जो शिपिंग इंडस्ट्री हमारी जो, जो मिनिस्ट्री है शिपिंग की उसका। आफ्टर चाबहार, चाबहार ईरान में वो पहला था, इसका बहुत बड़ा प्रोजेक्ट, सितवे है म्यांमार में, और अब ये हो गया आपका मोंगला बांग्लादेश में। इसके अलावा जो हमारी प्राइवेट कंपनीज तीर मार रही हैं वो एक अलग चैप्टर है, यानी कि जैसे हाइफा पोर्ट की हम बात करते हैं जो अदानी ग्रुप कर रहा है, या उसने दार एस सलाम में एक पोर्ट पकड़ लिया या कहीं और एक पोर्ट पकड़ लिया, तो वो भी दुनिया भर में अपने पोर्ट्स। मैं सिर्फ इस वक्त जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी है वो कहां कहां पोर्ट्स बना रही हैं, मैं उसके बारे में बात कर रहा हूं। तो ये देखिए, उन्होंने एक पोर्ट का पूरा कॉन्ट्रैक्ट चाइना के मुंह से मालपुआ खींचा और अब बांग्लादेश का monglaport पूरा का पूरा हो जाएगा इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के अंडर। अच्छा जी, इससे भारत को फायदा क्या है ये जानने की जरूरत है कि भारत को फायदा क्या है। पहली चीज, बायलैटरल ट्रेड विद बांग्लादेश बढ़ेगी, यानी कि बांग्लादेश के साथ जो हम दोनों की ट्रेड है। देखिए दोस्तों, ऐसा है कि Bangladesh is one of the top textile finish goods producer in the world.
Right? And this is what we can get from Bangladesh. We should import this from Bangladesh. और बांग्लादेश को जो चाहिए हमसे, बांग्लादेश ने चाइना से बहुत सारी चीजें ली हैं और आज की तारीख में बांग्लादेश की दो आर्म फोर्सेज हैं, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, इसके ऊपर भी हमने करा था, इसी प्लेटफॉर्म पे हमने एक, एक, एक वीडियो करा था जहां पे हमने ये बताया था किस तरीके से जो बांग्लादेश की आर्मी, बांग्लादेश की नेवी, बांग्लादेश की एयरफोर्स आज की तारीख में रो रही है, बुरी तरीके से रो रहे हैं वो लोग। वो कह रहे हैं यार ये क्या है, ये चाइना का जहाज उड़ता नहीं है, चाइना की बंदूक फायर करती नहीं है, चाइना की नाव तैरती नहीं है पानी में, भाई हम इसका करें क्या? और जब चाइना से कहते हैं कि तुमने जो माल बेचा है वो घटिया माल है, क्या तुम इस घटिया माल को रिप्लेस कर सकते हो? चाइना की कंपनी कहती है बिल्कुल हुजूर, हंड्रेड परसेंट रिप्लेस करेंगे, लेकिन पैसा दो। वो कह रहा भाई पैसा किस चीज का, तुमने माल ही घटिया पहुंचाया है, ये काम नहीं कर रहा, बदल के दो हमें। कह रहा नहीं, अब तो तुमने खरीद लिया, खरीद लिया। तो चाइनीज इस किस्म के हैं। तो बांग्लादेश, मैं ये मान के चल रहा हूं कि अगर इन्होंने उनकी आर्मी, नेवी, एयरफोर्स को घटिया हथियार दिए हैं तो बांग्लादेश के लोगों को भी इन्होंने घटिया सामान दिया होगा। दोस्तों बांग्लादेश है वो एक बड़ा कॉस्ट सेंसिटिव मार्केट है, लोग ज्यादा पैसा नहीं खर्च करना चाहते। इंडिया में भी तो ऐसे ही है भाई, इंडिया में भी तो ऐसे ही है। We are also highly cost sensitive market, हम भी फालतू के पैसे नहीं खर्च करना चाहते, बांग्लादेशी भी ऐसी हैं, वो भी ज्यादा पैसे नहीं खर्च करना चाहते। We can give them excellent quality at cheap rates. China can give them third rate quality at cheap rates. Cheap China का भी सामान है, उनकी क्वालिटी थर्ड रेट है। चाइना के बारे में तो मशहूर है ना, चल गया तो चांद तक वरना शाम तक। तो भैया वही चीज है। अब बांग्लादेश इनसे परेशान हो रखा है। Secondly it will allow India's landlocked and north eastern. तो हमारी जो नॉर्थ ईस्ट की है एरियाज जो कि लैंडलॉक्ड हैं, you know वहां पे नॉर्थ ईस्ट में तो ज्यादातर जो स्टेट्स हैं they are not this thing. अब, अब वेस्ट बंगाल का हो गया तो हो गया, बाकी अगर ऊपर चले जाएंगे या ईस्ट की ओर चले जाएंगे, नॉर्थ मतलब नॉर्थ ईस्ट की ओर चले जाएंगे आप, तो does, does Assam have a sea port, और does Nagaland have a sea port, और मिजोरम have a sea port, और त्रिपुरा, और किसी के पास नहीं है भाई। जब किसी के पास नहीं है तो उनका क्या है कि they are dependent upon a narrow, narrow stretch of land called the Siliguri corridor. आपने चिकन नेक के बारे में सुना होगा। ये उनके लिए और ये monglaport है, ये इनके लिए और अपॉर्चुनिटीज खोल देगा। चाइना दोस्तों पलटवार करेगा, चाइना बनती हुई बात बिगाड़ने की कोशिश करेगा, चाइना र्यूमर्स फैलाएगा, चाइना अफवाहें फैलाएगा, चाइना दोष देगा, चाइना एडिटोरियल्स खरीदेगा, चाइना एड्स चलाएगा, चाइना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और प्रोपेगेंडा का काम करेगा, किस तरीके से डैमेज करे भारत को।